बलोदा बाजार आगजनी मामले में लगातार आरोपियों को पुलिस पकड़ने का काम कर रही है इस उगर प्रदर्सन में अब तक 148 लोगों की हुई गिरफतारी हो चुकी है और 148 के गिरफतारी में 147 आरोपी सतनामी समाज के लोग हैं जिसमें भीम आर्मी के प्रदेश अध्यक्ष राजकुमार आंग्डे का नाम भी शामिल है वही एक अन्य NSUI के विधानसभा अध्यक्ष सुरेकांत वर्मा की भी ग्रफतारी हुई है इधर राजनीतिक पंडितों की माने तो पुरा आगजनी मामला सुन्योजित था जिस पर लगातार सियासी विबाद अब भी जारी है गौरतलब है कि 10 जून को सत्नामी समाज में धरना प्रदर्शन किया जिसके बाद कुछ उगर लोगों के द्वारा कलेक्टर और S.P. कारियाले सहित परिसर में खड़े वाहनों को आग लगा दी गई जिसमें सरकार को करोडों का नुकसान हुआ है तो इसमें ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ेंगे संबादाता जैप्रकास साहू से जैप्रकास आगजनी मामले में 148 की ग्रफतारी में 147 आरोपी सत्नामी समाज के लोग हैं जिसमें भी मार्मी के प्रदेश अध्याक्ष राजकमार जानगरे का नाम भी शामिल है क्या कहेंगे जी शिम्रान आपको बतादू देश्वन को जो सत्नामी समाज के द्वारा हिंसात्मास आगज़नी घटना को अन्जाम दिया जया देते हुए कलिक्टेट एसी कारला था लगभाब दोसों से ज्यादा चार परियों और मोटर साइकल गडियों को आग के हवाले कर दिया था अभी तक प्रदेश में 36 गड़ में ऐसा पहला भटना घटा है जिसमें पूरे देश को 36 गड़ की पहचान को शांतिश इला के बता दे अब तक आग देने में घटना को अन्जाम देने वालों में 148 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है जिसमें 147 आरोपी को सत्नामी समाज के हैं वहीं एक अन्य समाज के वर्मज समुदाय के हैं जो एनुशाई के विधान सब़ अत्रक्ष है और उनके भी गिरफतारी हुए है और बड़े चेहरे की बात करें तो सविधान की बात करने वाले धीम आर्मी के प्रदेश अद्देश राजकुमार जांगरे पहें ग्राम पंटेव कारी के शर्पन पती की गिरफतारी की जा चुकी है के शुर्यकांत वर्माव थे तोरफ़ में इस पाश्टों से देखा गया है उसकी गिरफतारी हुई है लेकिन शलेशने के इंत्रवेदी के दुआरा ये कहा जाता है कि वो निर्दोर्स है पास है पुई रही कहीं समझते पर है जी सिंदत सर्फनामी शमाथ समुदाए के लोगों को ही कष्थोंता जा रहा था लेकिन सुर्यकांत वर्मा के विर्मा उत्याक उनकी गिरफतारी के बाद ये निर्दोर शमाध समुदाए के दोरफ़धी के दुआरा के जो तोड़ वुआ था घयातपुरी के अमर भूफा में उसके अब बात करें, तो अगजनी के धजना को इन्जाम मेने की बात कहनेते हैं, तो ये पूरी तरह से नहीं जित था, अभी आगे बहुत सारी खुलाशे भी होने बाकि हैं, क्यूंकि बात करें सरकारी कर्मचारों की, तो सिसी की भी फूटेज में कुछ ऐसे सारकारी कर्मचारी जिनकी पहचान हो चुकी है लेकि उनका अभी तक फरार है उनकी जान पता साझे की जारी है अगर देख्मा दिल चास को होगा कि इसमें राजनीतिक सर्क्षन की बात करें तो कितने ऐसे राजनीतिक सर्क्षन करने वाले हैं जो इन्वाल रहे तो क्या लगता है कि पुलिस पर अगर रखते हैंगे जो भी नमिल पदस्त किया गया है पुलिस अजिक्षक के रूप में विजय अगरवाल हैं कलेक्टर दीपक शोनी है पूरू में जो थे कलेक्टर रहती दोनों को यहां से हटा दिया गया था नियंत्रित कर दिया गया था और मामने को सुल्जाने के लि